नमस्कार दोस्तों आज 22 एप्रिल 2022 है मेरा नाम अश्वनि गुज्राल है और यह प्री मार्केट रिपोर्ट आप तक 5pesa.com के सौजन से आ रही है अब कल S&P 500 में बहुत एक जो है खतरनाक बार बनी और उपरी स्तरों से एक टाइम पे S&P 500 47 पॉइंट्स उपर था और वहां से कुछ 70 पॉइंट्स नीचे बंद हुआ है तो यह एक सीरियस बार है क्यों क्योंकि जेरोम पॉवल क्योंकि फेड चेर्मेन है उन्होंने कहा कि 50 वेसेज पॉइंट हाइट हो सकता तो मेरे हिसाब से यह कोई इतनी बड़े शौक की बात नहीं थी क्योंकि ऐसा वो कहते आए तो जिस तरह की इंफलेशन अमरीका में है यह करना पड़ेगा बड़ बजारों ने इसको जो है काफी एक नेगिटिव टोन से लिया और आज सुबा एशिया में भी हम देख रहे हैं कि इसकी विएसे कमजोरी है अब इससे पहले कि हम आगे बढ़ें अगर आपको हमारी मार्केट कॉल्स, मार्केट इंसाइट्स, ग्लोबल इवेंट्स पहमाई राए, जियो पॉलिटिक्स पहमाई एडवाइस चाहिए हो तो इस विडियो के नीचे एक डीमैट लिंक है उसके तुरू अकाउंट खुलाएं, फंट ट्रांसवर करके 9871066337 पर उसको भेजें तो यहां से आपको एक प्राइवेट टेलिग्राम ग्रुप में ल मेंटरिंग प्रोग्राम दुबारा स्टार्ट कर रहे हैं, रिलाउंच कर रहे हैं, रिपैकेज कर रहे हैं, जहां पर हफते में तीन दिन, दो दो घंटे, एक महीने तक आप हमारे साथ जूम से कनेक्टेड होंगे और वहां पर एक आपको ट्रेनिंग दी जाएगी किस ची किस तरह की चीजे देखने वाली होती हैं, कुछ आपको होंवर्क होगा, कि वो पैटन बाकी दिनों पर आप अपने बिहाफ पर देखें, और एक रेगुलर हैंड होल्डिंग और ट्रेनिंग के कॉंटेक्स्ट में वो चीज रहेगी, अगर उसके बारे में जानकारी चाहि हैं, फर्स्ट में से शुरू होगा और हमारे पहले बैच में पांच बच्चे या मोस्ट जो बैचिस होंगे उसमें पांच बच्चे ही होंगे, जल्द से जल्द अपनी सीट बुक करवाएं, अब ब्रेंट कूड पे अगर हम सुबा सुबा नजर एक डालें, तो यहां पे बहुत ज्यादा फरक नहीं है, और 107.3 है, बॉन्ड यिल्द अलबत्ता काफी यहां से उपर गई है, तो 2.950 है, बट यह भी एक्सपेक्टेड था, यह जो सारी गिरावट आज सुबा हुई है, यह सारे उन कारणों से है, जो एक्सपेक्टेड थे, तो मेरा जो ओवरॉल यू था, और कल हमने कहा कि यह मार्केट बाई और डिप बन रही है, तो मेरे एसाब से इस डिप को खरीदना चाहिए, अब आप लोग बहुत हैरान होंगे, कि इतना बड़ा 200 पॉइंट का डिकलाइन है, उसको मैं खरीदारी करने को कह रहा हूँ, लेकिन खरीदारी का तरीका होगा, कि पहले आदे घंटे मार्केट को वाच करें और अगर उसके बाद धीरे धीरे एक जो है आपको इस तरह का, वो मिलता है, प्राइस एक्षन और बाजार उपर की तरफ जाना शुरू करते थे हैं, बाइंग आपने तो करनी है, अगर गाप डाउन होता है, और वो प्राइस एक्षन नीचे की तरफ तूपना शुरू हो जाता है, तो आप उसमें बाइंग नहीं करेंगे, मुझे ये उमीद है कि मेभी मिड़े तक आपको ये उपर की तरफ रिजॉल्व होता हुआ, नजर आ सकता है, बट इस चीज का वेट आपको करना है कि ये जो है, आपको किस तरह का कॉन्फर्मेशन देता है, तो इस बात का ध्यान रखें कि बाइंग डिप है, लेकिन वहाँ पे आपको डिप पे कोई और भी खरीचता हुआ नजर आना चाहिए, मुझे लगता है कि अभी एक एक एक्सकरजन 17500 तक बाकी हो सकती है, ये बात मार्किट हमें कन्फर्म करेगी, लेकिन इमिडेटली इसको सेलिंग के लिए देखना शायद सही तरीका नहीं होगा, इंडिविजूल कॉल्स की बात करें, क्योंकि हम बाई और डिप में हैं, तो कुछ खईदारी की कॉल्स हैं, कोटक बैंक में 1760 का कॉल लें, 15 रुपे का स्टॉप, 65 रुपे का टार्गेट, 15 का स्टॉप, 65 का टार्गेट, अब ये प्राइसे थोड़े से चेंज हो जाएंगे, तो वो आपको उसके लिए अज़स्ट करना पड़ेगा, जूबलेंट फूड में 600 का कॉल लेना है, यहां पर स्टॉप लॉस 9 का है, टार्गेट 45 का, तार्टा मोटर्स में 450 का कॉल लेना है, स्टॉप लॉस 5 का, टार्गेट 17 का, और HUL में बाय है, futures या equity में यहां stop loss 2182 का target 2260 और coal India में buy है stop loss 202 target 210 का तो फिलाल के लिए इतना ही आज का दिन tricky भी होगा और interesting भी और मुझे यह लगता है कि by the end of the day हमें यह ठीक ठाक जानकारी मिल जाएगी कि यहां से market की एक leg और उपर है यह यह pullback यहां पर समाप्थ हो गया है फिलाल के लिए इतना ही यह presentation आप तक 5pesa.com ने पहुंचाई आज का दिन आपका अच्छा रहे take care and good luck